उत्तर प्रदेश, Goa, Manipur, उत्तराखंड और पंजाब पांचों राज्य के जो चुनाव नतीजे हैं वो सामने आ गए हैं और कहीं ना कहीं अब जो है स्थिति स्पष्ट हो चुकी है, तस्वीर साफ हो चुकी है कि आखिरकार किस राज्य में किसकी सरकार बनने जा रही है। और कहीं ना कहीं ये जो नतीजे आए हैं इसके बाद कांग्रेस को बहुत ज़्यादा आत्ममंथन, आत्मचिंतन करने की ज़रूरत है। वहीं बीजेपी के लिए बहुत ही अच्छा ये चुनाव रहा है और आम आदमी पार्टी के लिए तो मानो एक नई सुबह, एक नई शुरुआत लेकर के आई है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि मात्र दस साल पुरानी ये पार्टी है और जिस प्रकार से दिल्ली में दो बार शानदार तरीके से स्वीप क्लीन किया है चुनाव को, और उसके बाद जब अब पंजाब में चुनाव लड़ रही थी पूरी दमखम के साथ, और जिस प्रकार से आम आदमी पार्टी को पंजाब में सफलताएं मिली है और जो बम्पर जीत मिली है वो कहीं ना कहीं एक बहुत ही अकल्पनीय है और विश्वसनीय है, क्योंकि सभी को उम्मीद थी कि पंजाब में जो है आम आदमी पार्टी अच्छा प्रदर्शन करेगी, लेकिन इस तरीके से स्वीप क्लीन कर जाएगी और सारे विपक्षी है वो उनके सामने ढेर हो जाएंगे, इसकी जो है किसी को उम्मीद नहीं थी। कितने बड़े बड़े चेहरे हैं जो कि चुनाव हार गए। खुद जो अभी मुख्यमंत्री थे चरणजीत सिंह चन्नी, वो चुनाव हार गए। वहीं प्रकाश सिंह बादल, सुखबीर सिंह बादल, कैप्टन अमरिंदर सिंह, सभी के सभी दिग्गज चुनाव हार गए। तो कहीं ना कहीं पंजाब की जो आम आदमी पार्टी में हुआ ही है और जिस तरीके से पंजाब में आपकी लहर कह सकते हैं हम, सुनामी कह सकते हैं हम आई है, उसमें सारे के सारे विपक्षी पार्टी बह के चली गई, इसमें कोई दोहराई नहीं है। और इस जीत के लिए बहुत बहुत बधाई देना चाहेंगे हम आदमी पार्टी को। और जिस प्रकार से भगवंत मान अब कहीं ना कहीं पंजाब की कमान संभालेंगे तो उनके लिए चुनौतियां होगी, उनके लिए अवसर होंगे, तो देखना होगा वो किस तरीके से काम करती है। और जो कहीं ना कहीं एक केजरीवाल ने अपना मॉडल सेट किया है दिल्ली में, क्या उसी प्रकार से पंजाब में भी भगवंत मान सरकार चला पाने में सफल होंगे, ये कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी बात होगी। देखने होंगे किस प्रकार से पंजाब की सरकार चलती है। अब आते हैं हम उत्तर प्रदेश पर, जिसकी हर किसी की नज़र थी। उत्तर प्रदेश का जो नतीजा है वो कह सकते हैं हम कि बहुत ज़्यादा चौंकाने वाला नहीं है, क्योंकि हम सभी को इस बात की अपेक्षाएं ज़रूर थी कि वहाँ पर कांटे की मुकाबला हो सकती है बीजेपी और सपा के बीच में, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। जब चुनाव परिणाम आए तो कहीं ना कहीं बीजेपी ने स्वीप क्लीन तो कर दिया। वहाँ पर जिस तरीके से बम्पर जीत मिली उसको कहीं ना कहीं हम स्वीप क्लीन ही कह सकते हैं। भले ही सपा ने अच्छा प्रदर्शन किया हो और वो सैंतालीस सीट से ऊपर आकर के तकरीबन एक सौ तीस के आसपास सीट जरूर जीती हो, लेकिन उसके बावजूद भी जिस प्रकार से बीजेपी दूसरी बार लगातार सरकार बना पाने में सफल हुई है, ये एक रिकॉर्ड है पिछले तीन दशकों का। तीन दशकों में ऐसा नहीं हुआ था कि कोई भी एक मुख्यमंत्री अपना पाँच साल का कार्यकाल पूरा करे और दोबारा से एक बार फिर से जनता के बीच से वो जीत करके मुख्यमंत्री बने। तो बीजेपी ने उत्तर प्रदेश में एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड सेट कर दिया है, बहुत बड़ी जीत होगी और इसको हम कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ी विक्ट्री है जो कि आने वाले दो हज़ार चौबीस के चुनाव में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। और निश्चित रूप से जिस तरीके से उत्तराखंड के चुनाव हुए हैं, सभी को लग रहा था कि उत्तराखंड में मामला फंस जाएगा, बीजेपी हार जाएगा, लेकिन जिस प्रकार से उत्तराखंड में बीजेपी को मैंडेट मिला है और स्पष्ट बहुमत मिली है, वो भी अपने आप में बहुत अद्भुत कह सकते हैं हम उसको। और सिर्फ बहुमत ही नहीं, तकरीबन दो तिहाई सीट मिली है, ये भी कहीं ना कहीं बहुत बड़ी बात है। हालांकि ये अलग बात है कि जो उत्तराखंड के मुख्यमंत्री थे पुष्कर सिंह धामी, वो खुद चुनाव हार गए, लेकिन उनके पार्टी बीजेपी ने बम्पर वहां पर जो है जीत दर्ज की है। इसके अलावा अगर हम बात करें Goa की, तो Goa में भी बीजेपी की सरकार बन गई। बहुत ही शानदार प्रदर्शन रहा बीजेपी का। कहा जा रहा था कि कांटे के मुकाबले होंगे, कांग्रेस को एज है, लेकिन जिस प्रकार से बीजेपी ने वहां पर परफॉर्म किया, कह सकते हैं कि बहुत ही अच्छी तरीके से Goa को भी बीजेपी ने निकाल लिया। और अगर हम Manipur की बात करें तो Manipur में बीजेपी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी के रूप में उभरी है, उनको बहुमत भी मिला है और Manipur में भी कह सकते हैं कि हम वो सरकार बनाने जा रहे हैं। तो पांच राज्यों के जो चुनाव हुए थे उसमें से चार राज्य में बीजेपी का सरकार बनने जा रहा है। तो बीजेपी के लिए एक बहुत बड़ा दिन है और ये दिन बीजेपी के इतिहास में, भारतीय राजनीति के इतिहास में दर्ज किया जाएगा और सालों साल इसको याद रखा जाएगा दस मार्च के दिन, क्योंकि जिस प्रकार से चार राज्यों में कमल खिला है वो कहीं ना कहीं अपने आप में अद्भुत है, अकल्पनीय है, अविश्वसनीय है। आप लोगों को एक बार फिर से बता दूं कि यूपी, उत्तराखंड, Goa, Manipur चारों के चारों राज्य में बीजेपी ने अपना परचम लहराया है और एक बार फिर से सत्ता में वापसी की है। और इन चारों राज्य में इससे पहले, यानी कि इस चुनाव से पहले बीजेपी के ही सत्ता थी। तो कह सकते हैं कि बीजेपी के खिलाफ इनकम इनबेंट नहीं थी, बल्कि जो बीजेपी के पक्ष में लहर थी, जिसके कारण से बीजेपी इतना शानदार जीत दर्ज कर रही है। तो पांच राज्यों में से चार राज्यों में बीजेपी और पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार बनी है। वहीं कांग्रेस का हाथ हर जगह खाली है, कहीं दो, कहीं चार, कहीं अठारह। तो कह सकते हैं हम कि किसी भी राज्य में बीस का आंकड़ा भी नहीं छू पाई है कांग्रेस। तो कांग्रेस के लिए ये एक चिंतन मनन करने की अवस्था है, उसको अपने अंदर झांकना होगा कि आखिरकार कहाँ पर चूक रही है और निश्चित रूप से इसके अंदर जाना होगा, झांकना होगा, अपने जो गलतियाँ हैं उसको सुधार करनी होगी। लेकिन आज इन सब चीज़ों की चर्चा की विषय नहीं है, आज तो बीजेपी का जीत का जश्न है और चारों ओर यही नज़र आ रहा है। आप लोग भी इस जीत पर अपने राय ज़रूर दे सकते हैं। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, और भी ज़्यादा अपडेट्स होगी और भी ज़्यादा जानकारियाँ होगी, तो बने रहिए हमारे साथ। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। नमस्कार, धन्यवाद।